नमस्कार, स्वागत है आपका आज के राशिफल में। आज है 14 अप्रैल 2023। तो बात करेंगे सिंह राशि वालों के दैनिक राशिफल की। तो आज सिंह राशि वालों का दिन जो 14 अप्रैल है कैसा व्यतीत होएगा, संपूर्ण विषय की विस्तृत चर्चा की जाएगी। वीडियो को आखिर तक देखें और उपाय भी आप करें। सिंह राशि वालों के जीवन का आज एक खास दिन है, क्योंकि उनकी राशि का जो स्वामी है सूर्यदेव, वो राशि परिवर्तन कर रहे हैं और वो बहुत ही अच्छी स्थिति में आ रहे हैं। उच्च के सूर्य हो रहे हैं, जो कि बहुत ही श्रेष्ठ परिणाम इनको जीवन में देंगे। सिंह राशि वालों के लिए ये सूर्य इनके भाग्य स्थान में आ रहे हैं, तो भाग्य का इनको साथ एक माह तक मिलेगा। उसके बाद ये राशि परिवर्तन कर लेंगे। सूर्य ग्रहों के राजा हैं और ये आ रहे हैं मंगल की राशि मेष में। तो जब एक सेनापति के घर में राजा आता है तो उसको बहुत ही मान सम्मान मिलता है। तो उसी टाइप से ये हो रहा है आकाशीय ग्रहमंडल के अंदर कि सूर्य ग्रहों के राजा मेष जो कि सेनापति की राशि है, तो सेनापति के घर में आ रहे हैं, तो सिंह राशि वालों को मान सम्मान इस गोचर में अवश्य प्राप्त होएगा। अब बात करते हैं गोचरीय ग्रह स्थिति की। आज वैशाख मास की कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है और साथ ही आज एक खास योग है सिद्धि योग। सिद्धि योग महीने में एक बार ही आता है, आज है, तो आप कोई व्यापार से संबंधित कोई किसी से मिलना जुलना है तो वो आप कर सकते हैं। शुक्रवार का दिन है। आज जो राहु काल है वो पड़ेगा टेन थर्टी से लेके ट्वेल्व ओ क्लॉक के बीच में। इस समय आप कोई भी यात्रा नहीं करें, इस समय को टालें, मीटिंग भी नहीं करें, न कोई नया कार्य शुरू करें। राहु काल में शुरू किए गए कार्य बाद में परेशानी ही देते हैं। कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं तो दो टाइम आज के लिए है जिसमें आप कर सकते हैं। एक तो सुबह सुबह है सेवन फिफ्टी से लेके टेन थर्टी तक का, ये भी श्रेष्ठ समय है। बाकी और इससे बेहतर समय है अभिजीत मुहूर्त, वो है आप देख लीजिए कि ट्वेल्व ओ क्लॉक से लेके ट्वेल्व ट्वेंटी फोर तक का। ये जो आधा घंटा है अभी चौबीस मिनट का, इस समय भी आप कार्य शुरू कर सकते हैं। आज अगर यात्रा का प्रोग्राम बन रहा है तो साउथ की दिशा की यात्रा आज शुभ परिणाम देगी। और अगर आप अन्य दिशा में जा रहे हैं तो आप जो खा करके जा सकते हैं। आज दिशा शूल रहेगा वेस्ट में और साउथ वेस्ट में, तो वेस्ट और साउथ वेस्ट की दिशा आज यात्रा के लिए शुभ नहीं है। उस दिशा में जा रहे हैं तो कुछ कदम साउथ में जाएं और फिर घूम के अपनी यात्रा पे चले जाएं, या फिर आप जो खा के भी जा रहे हैं जा सकते हैं। गोचर में सिंह राशि वालों के चंद्रमा आ रहे हैं इनके छठे घर के अंदर। ये पहले शुक्र के नक्षत्र में रहेंगे और बाद में ये नक्षत्र परिवर्तित करेंगे। तो समय आज आपका अच्छा बीतेगा। एक खास चीज़ है कि आज आपके खर्चों में थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है। यात्रा पे जा रहे हैं तो वहाँ भी आपका खर्चा हो सकता है। खर्चे पे आपको आज नियंत्रण रखना होगा।
अच्छे लोगों की आज आपको संगत पे ध्यान देना चाहिए, अच्छे लोगों की संगत रहें, क्योंकि आप किसी पब्लिक प्लेस पे आज जा सकते हैं जब बहुत सारे लोगों से आपका मिलना जुलना हो, तो आप अच्छे लोगों से अपने संपर्क बढ़ाएं। अगर राजनीतिक प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं तो अच्छे लोगों से संपर्क बढ़ाएं ताकि आपको आने वाले जीवन में मार्ग इस, इस मार्ग से आपके कुछ न कुछ भाग्य के रुकावटें दूर हो। आज जो लोग राजनीति में सक्रिय हैं या जो सरकारी नौकरी में हैं, तो सरकारी नौकरी वाले भी आज राजनीतिज्ञ से मिल सकते हैं और जो राजनीति में पहले से हैं या राजनीतिक जिनकी पहुंच है, उन लोगों का आज का दिन बहुत ही श्रेष्ठ परिणाम देखे जाएगा। आज पूरे दिन आपको जल्दबाजी पे नियंत्रण रखना है, क्योंकि जब भी चंद्रमा सिक्स हाउस में गोचर करता है तो आप अपने आप को कुछ न कुछ सावधानी हमको रखनी ही पड़ती है। छठा चंद्रमा है तो कई मामलों के लिए तो बहुत बढ़िया है, परंतु अगर व्यवहार में देखें तो जल्दबाजी से बचें आप। कोई भी निर्णय लेना है तो एकदम से न लें कि कोई विचार आया और तुरंत कार्य करना शुरू कर दिया, नहीं, थोड़ा सा रुकें, उस बात को समझें, विचार करें और फिर आगे बढ़ें। चिंता और टेंशन की कोई बात नहीं है। आज आज आपके कार्य एक एक करके सभी पूर्ण होंगे और जैसा भी आपने कार्य करने की सोची है, समझी है, वैसा आपको हो जाएगा और ज़रूरत पड़ने पे आपको सहायता भी मिल जाएगी। अगर आपको कुछ कार्य समझ नहीं आता, डिसीजन लेने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप अपने शुभचिंतकों की सलाह ले सकते हैं और अपने विवेक का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका जो चंद्रमा अभी आ रहा है, नाइन, जो सूर्य ने आज राशि परिवर्तन किया है और ये आपके नाइन्थ घर में आ रहा है। नाइन्थ घर में जब भी सूर्य आता है मेष की राशि के अंदर, तो व्यक्ति की डिसीजन पावर को बहुत इंक्रीज कर, कर देता है। उसके डिसीजन बहुत बढ़िया होते हैं, क्योंकि एक मिनट में जब हम डिसीजन लेते हैं तो हमारे डिसीजन पूरे लाइफ पे असर डालते हैं। वैसे एक मिनट की कोई वैल्यू नहीं रहती हमारे जीवन में, पर जब हम डिसीजन लेते हैं तो वो क्षण बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो सिंह राशि वालों के जीवन में ये अच्छी बात है कि एक महीने तक इनकी डिसीजन पावर काफ़ी अच्छी रहेगी। इनकी निर्णय लेने की, डिसीजन लेने की क्षमता में सुधार आएगा, कुशलता आएगा, साथ ही इनका भाग्य का साथ भी दे मिलेगा। आज जो नौकरी पेशा वर्ग है उनके लिए आज का दिन ठीक है। नौकरी में आपको, कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान मिल सकता है, प्रतिष्ठा मिल सकती है। आपका व्यक्तित्व आज निखरा हुआ रहेगा और आपके व्यक्तित्व से लोग बाग प्रभावित होंगे। पार्ट टाइम जॉब करने वाले जो लोग हैं उनके पार्ट टाइम जॉब के लिए कुछ न कुछ नए रास्ते खुलेंगे और उनकी जॉब लग सकती है। और जो लोग बेरोजगार हैं उनकी नई नौकरी का मार्ग खुलेगा। कुल मिला के नौकरी पेशा वर्ग और नौकरी की चाह रखने वाले लोगों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ परिणाम देता हुआ दिख रहा है। राजनीतिक में सक्रिय रहने वाले लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया परिणाम लेके आएगा, क्योंकि सूर्य भी उच्च का हो गया है और चंद्रमा आपके सिक्स में है, तो आपका बढ़िया है। चंद्रमा की सीधी दृष्टि आपके खर्चे पे पड़ रही है, यात्रा पे पड़ रही है, तो खर्चों पे थोड़ा सा नियंत्रण रखें, सोच समझ के खर्च करें। नए नए मौके आज आपको मिलेंगे जिससे आप लाभ प्राप्त करेंगे। तो व्यापारियों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है, उनका व्यापार बढ़ेगा और व्यापार में वो कुछ न कुछ मुनाफा प्राप्त कर लेंगे। व्यापार से संबंधित यात्रा भी हो सकती है, जो कि यात्रा आपकी लाभदायक रहेगी। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ परिणाम देगा। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा चल रहा है, जीवन साथी का आपको भरपूर सहयोग मिल रहा है, जीवन साथी के साथ आपका तालमेल अच्छा बना हुआ है, परंतु आपको मन ही मन में जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता आज लगी रहेगी। जीवन साथी से आपको प्रेम मिल रहा है, जीवन साथी के संग आप अपना अच्छा कुछ टाइम स्पेंड करें और स्वास्थ्य की उनकी देखभाल करें। बात करें लव एंड रिलेशनशिप में रहने वालों के लिए, तो उनके लिए भी आज का दिन ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक है। एक खास बात, जो रिलेशनशिप में रह रहे हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए आज एक खास हिदायत है कि वो अब किसी भी तरह की सुनी सुनाई बात पे विश्वास आज न करें। आज सिंह राशि वाले सुनी सुनाई बात पे विश्वास कर सकते हैं, बाद में टेंशन हो जाएगी और फिर उनको पछतावा होएगा। तो आज किसी की भी सुनी सुनाई बात पे विश्वास न करके उसकी पूरी तहकीकात करें और अपने दिमाग का यूज़ करें। हो सके तो आज आप सुनी सुनाई बात का रिएक्शन न दें। बात आपके सामने आ रही है तो आप बात सुन लीजिए, विचार कर लीजिए, परंतु उसके खिलाफ प्रतिक्रिया आप बिल्कुल भी न दें, क्योंकि थोड़े समय बाद आपको सच्चाई पता ही लग जाएगी। तो ये आपको पूरा ध्यान रखना है। स्वास्थ्य की बात करें तो शुगर से संबंधित और ब्लड से संबंधित आपको प्रॉब्लम हो सकती है। जिन लोगों को कफ की प्रॉब्लम पहले से चली आ रही है, उनको दो दिन से तीन दिन से तो उनको कफ में आराम था, परंतु कल कल का मतलब आज इनको कफ में प्रॉब्लम नज़र आएगी चौदह तारीख को। तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, खाने पीने में ठंडी चीज़ों से परहेज रखें। वैसे जब भी सूर्य अपनी राशि उच्च में आता है, एक माह के लिए आपके सूर्य उच्च के आ रहे हैं, तो आप अपने व्यवहार में थोड़ा सा आध्यात्मिकता लाएं, पूजा पाठ करें और साथ ही आप अपने संगत को सुधारें और अपने खान पान पे विशेष करके नियंत्रण रखें, तो ये आपको सूर्य बेहतर परिणाम देके जाएगा लाइफ के अंदर। तो इस तरह से ये आपका दिन सही गुजर रहा है। सूर्य का आपके राशि में आना श्रेष्ठता की ओर आपको लेके जाएगा। कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी आयु, आरोग्य और ऐश्वर्य की आपके दिनों दिन वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।